हम आपको उन आदेशों का सच बताएँगे जो तथाकथित रूप से दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ईडी की रिमांड में रहते हुए अपने ही मंत्रियों को जारी किए हैं। इनमें पहला आदेश 24 मार्च को दिल्ली की जल मंत्री आतिशी को भेजा गया था, जिसमें अरविंद केजरीवाल ने उन्हें एक चिट्ठी लिखकर यह निर्देश दिया कि दिल्ली में जहाँ कहीं भी पानी की कमी है वहाँ जल विभाग द्वारा टैंकर से पानी की आपूर्ति की जाए और दिल्ली में पानी की किल्लत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और दावा है कि मुख्यमंत्री केजरीवाल ने दूसरा आदेश आज जारी किया है, जिसमें उन्होंने दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सौरभ भारद्वाज से ही कहा है कि दिल्ली के सभी सरकारी अस्पतालों और मोहल्ला क्लिनिक्स में मुफ्त दवाइयों और मुफ्त मेडिकल टेस्ट की सेवाएँ बिल्कुल भी रुकनी नहीं चाहिए। और ये वो दो बड़े आदेश हैं जो पिछले तीन दिनों में अरविंद केजरीवाल ने ईडी की रिमांड में रहते हुए अपने मंत्रियों को जारी किए हैं। आपको याद होगा, अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा देने से इनकार कर दिया था और कहा था कि वो ईडी की रिमांड में रहते हुए ही अपनी सरकार वहाँ से चलाएँगे और अगर वो जेल भी चले गए तो जेल में रहते हुए भी वो मुख्यमंत्री बने रहेंगे और वहीं से सरकार चलाएँगे और यही वो कर भी रहे हैं। लेकिन यहाँ बड़ा सवाल यह है कि जब ईडी की रिमांड में केजरीवाल के पास लिखने के लिए कोई कागज नहीं है, कोई पेन नहीं, कोई पेंसिल नहीं, कोई मोबाइल फोन या फिर कोई लैपटॉप या कंप्यूटर नहीं, तो फिर उन्होंने इन आदेशों को लिखा कैसे और इन आदेशों को अपने मंत्रियों तक भिजवाया कैसे? और कहीं ऐसा तो नहीं कि दिल्ली की सरकार केजरीवाल के इन आदेशों को लेकर कोई सच छिपा रही है और हकीकत में यह आदेश अरविंद केजरीवाल ने दिए ही नहीं है, यह भी हो सकता है।
अरविंद केजरीवाल जी ने बतौर जल मंत्री मुझे अपनी ईडी कस्टडी से निर्देश भेजे हैं, जो मैं आप लोगों को पढ़ के सुना रही हूँ। अरविंद केजरीवाल जी ने लिखा है कि मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफ़ी समस्याएँ हो रही हैं। इसे लेकर मैं चिंतित हूँ। चूँकि मैं जेल में हूँ, इस वजह से लोगों को ज़रा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। गर्मियाँ भी आ रही हैं, जहाँ पानी की कमी है वहाँ उचित संख्या में टैंकरों का इंतजाम कीजिए। मुख्य सचिव समेत अन्य अधिकारियों को उचित आदेश दीजिए ताकि जनता को किसी तरह की परेशानी ना हो।
पता नहीं किस मिट्टी से बने हैं कि आज हिरासत में हैं तो भी दिल्ली के लोगों के स्वास्थ्य की चिंता है। उन्होंने एक डायरेक्शन मुझे भेजी है कि सीएम साहब ये जान के बेहद व्यथित हैं कि दिल्ली के कई अस्पतालों में और मोहल्ला क्लिनिकों के अंदर दवाइयाँ उपलब्ध नहीं हैं। तो उन्होंने मुझे आदेश दिया है कि इसके ऊपर जल्द से जल्द उचित कदम उठाए जाएं और ये सुनिश्चित किया जाए कि सभी अस्पतालों में, मोहल्ला क्लिनिकों में सारी दवाइयां और सारे टेस्ट मुफ्त मिलें और उनकी उपलब्धता कम ना हो। मैं समझता हूं कि उनका निर्देश तो हमारे लिए भगवान की आज्ञा जैसा है और इसके ऊपर युद्ध स्तर पे मेरा विभाग और मैं मिलकर कार्रवाई करेंगे।
तो अरविंद केजरीवाल की सरकार में, दिल्ली सरकार में दो बड़े मंत्री, सीनियर मंत्री, उनकी चिट्ठी को पढ़ पढ़ कर सुना रहे हैं। लेकिन चिट्ठी सौरभ भारद्वाज ने नहीं दिखाई कि वो चिट्ठी कौन सी है, कहां से आई है, उसमें क्या लिखा हुआ है। लेकिन वो ये जरूर कह रहे हैं कि केजरीवाल का आदेश मतलब भगवान के आदेश जैसा है और केजरीवाल को, जबकि वो ED की रिमांड में है, ऐसे में भी सिर्फ दिल्ली के लोगों की चिंता उन्हें लगातार सता रही है। दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने अपने मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के आदेश की जो चिट्ठी दिखाई थी, उस चिट्ठी पर अरविंद केजरीवाल के हस्ताक्षर नहीं थे और इसीलिए अब यह सवाल उठ रहा है कि क्या वाकई में अरविंद केजरीवाल ने ऐसा कोई आदेश जारी किया भी है या नहीं, या फिर ये एक झूठ भी हो सकता है। मैं बड़ी स्क्रीन पर आपको दिखाता हूं, आप देखिए, ये वो चिट्ठी है जिसे पढ़कर आतिशी प्रेस को सुना रही थी, पूरी दुनिया को सुना रही थी। और ये चिट्ठी आज मैं भी अपने साथ लेकर आया हूं। खास बात यह है कि इस चिट्ठी में अरविंद केजरीवाल के हस्ताक्षर नहीं है। आप देखिए, मैं भी आपको कुछ पढ़कर सुना देता हूं इस चिट्ठी में क्या लिखा है। देखिए, इस चिट्ठी में सबसे ऊपर अगर आप देखेंगे, office of the chief minister government of NCT of Delhi, ये इसमें लिखा हुआ है सबसे ऊपर। कॉपी आपके स्क्रीन पर भी चल रही है। तो ये लेटर हेड आखिर केजरीवाल के पास कहां से आया, जबकि वो ED की हिरासत में है, रिमांड में है। और जब कोई व्यक्ति रिमांड में होता है तो उसे कागज, पेन या कोई फाइल या इस तरह की कोई चीज उसके आसपास भी नहीं होती। अब वो ये भी कह रहे हैं कि मुझे, मुझे पता चला है कि दिल्ली के कुछ इलाकों में पानी और सीवर की काफी समस्याएं हो रही हैं, इसे लेकर मैं चिंतित हूं, क्योंकि मैं जेल में हूं, इस वजह से लोगों को जरा भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए। गर्मियां भी आ रही हैं। और फिर आगे चलकर उन्होंने अपना पूरा आदेश दिया है और जनता की समस्याओं का तुरंत समाधान होना चाहिए और जरूरत पड़ने पर उपराज्यपाल महोदय का भी सहयोग लें, ऐसा वो कह रहे हैं। और केजरीवाल जी का जहां पर नाम लिखा हुआ है, नाम तो लिखा है लेकिन यहां हस्ताक्षर नहीं है।
एक सवाल यह भी है कि उन्हें जेल में रहते हुए, जैसा कि वो दावा कर रहे हैं, हालाँकि वो जेल में है नहीं, वो ईडी की रिमांड में है अभी अभी जेल तो गए नहीं है, लेकिन वहाँ पर भी उन्हें कैसे पता चल रहा है कि दिल्ली के किन किन इलाकों में पानी और सीवर की समस्याएँ हो रही हैं? किसने बताया? सूत्रों के मुताबिक अब ईडी ने भी इस पूरे मामले की जाँच शुरू कर दी है और इसमें तीन नई बड़ी बातों का खुलासा हुआ है। पहली बात यह पता चली कि ईडी मुख्यालय में सरकार से संबंधित किसी भी फाइल को अंदर नहीं ले जाया जा सकता। लेकिन सोचिए इसके बावजूद kejriwal को ईडी की रिमांड में यह कैसे पता चला कि दिल्ली के सरकारी अस्पतालों और मोहल्ला क्लिनिक्स में मुफ्त दवाइयाँ खत्म हो रही है। दूसरी बात, ईडी की रिमांड में kejriwal हर रोज शाम को सात बजे सिर्फ अपने वकीलों से और अपने परिवार से मिल सकते हैं। परिवार और वकील के अलावा किसी से नहीं मिल सकते, लेकिन उन्हें अपनी पार्टी के नेताओं और सरकार के किसी भी मंत्री से मिलने की बिल्कुल कोई इजाजत नहीं है। बड़ी बात यह है कि वो अपने वकीलों और परिवार को भी सरकार के किसी आदेश के बारे में नहीं बता सकते। अगर वो ऐसा करते हैं तो यह भी एक कानूनन अपराध माना जाएगा। अगर वकील भी ऐसा कर रहा है कि वो सारे इंस्ट्रक्शन लेकर आगे पास ऑन कर रहा है या कोई चिट्ठी का आदान प्रदान कर रहा है, तो वकील के खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। आज ही इस मामले में दिल्ली के उपराज्यपाल वी के सक्सेना को एक शिकायत भेजी गई है, जिसमें लिखा है कि इस देश में किसी भी व्यक्ति को रिमांड में रहते हुए कोई भी सरकारी आदेश जारी करने या किसी भी तरह की चिट्ठी लिखने की इजाजत नहीं है। इस मामले में भी kejriwal ऐसा नहीं कर सकते। लेकिन दिल्ली सरकार के मंत्रियों का दावा है कि arvind kejriwal अभी ईडी की रिमांड में रहते हुए अपनी सरकार चला रहे हैं और यह दावा ऐसा है कि इससे पार्टी में आम आदमी पार्टी की सरकार बर्खास्त भी हो सकती है। लोग अब यह बात पूछ रहे हैं। तो अगर आपके मन में भी यह बात है कि क्या arvind kejriwal की सरकार बर्खास्त हो सकती है संवैधानिक रूप से, संविधान के हिसाब से, तो उसका जवाब है ये। भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए में यह बताया गया है कि दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है, इसको कहते हैं दो सौ उनतालीस ए ए। इसके मुताबिक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के लिए यह बिल्कुल प्रावधान है। यह केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ दिल्ली सरकार को शासन के संदर्भ में अलग-अलग अधिकार और शक्तियाँ दी गई हैं, संवैधानिक शक्तियाँ। लेकिन इसी अनुच्छेद के खंड ए बी में उपराज्यपाल को यह अधिकार दिया गया है कि वो विशेष परिस्थितियों में राष्ट्रपति को दिल्ली से अनुच्छेद दो सौ उनतालीस ए ए को हटाने का अनुरोध कर सकते हैं और अगर राष्ट्रपति इस अनुरोध को स्वीकार कर लेते हैं तो इससे दिल्ली की सरकार बर्खास्त हो सकती है और उपराज्यपाल को दिल्ली के शासन की जिम्मेदारी मिल सकती है। अभी दिल्ली में ऐसी ही स्थितियाँ बनती हुई दिखाई दे रही हैं। दिल्ली में अभी यह स्पष्ट नहीं है कि अलग-अलग मंत्री arvind kejriwal के नाम से जो आदेश लागू करवा रहे हैं, जो पढ़कर सुना रहे हैं, वो आदेश kejriwal ने ही दिए हैं या नहीं। और और ये एक ऐसी स्थिति है जिसमें मुख्यमंत्री को मिलने वाले अधिकारों और उनकी संवैधानिक शक्तियों के दुरुपयोग की आशंका भी बन जाती है। और यह आशंका ऐसी है कि इससे उपराज्यपाल को राष्ट्रपति से दिल्ली की सरकार के खिलाफ बर्खास्तगी की सिफारिश करने की एक बड़ी वजह मिल सकती है। और अगर ऐसा हुआ तो kejriwal की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ जाएँगी, वो जेल के अंदर भी रहेंगे और सरकार भी चली जाएगी। और वो इसलिए मैं ऐसा कह रहा हूँ कि सरकार बर्खास्त होने की स्थिति में अरविंद केजरीवाल दिल्ली में नई सरकार के गठन और नए मुख्यमंत्री का चुनाव करने का अधिकार खो देंगे। और इसीलिए अब उनके पास सबसे अच्छा विकल्प यह रहेगा कि वो ऐसी कोई स्थिति के बनने से पहले, यानी इससे पहले कि उनकी सरकार बर्खास्त हो जाए या उन्हें उनके पद से हटा दिया जाए और फिर उनके पास यह विकल्प भी ना रहे कि वो अपनी मर्जी से किसी नए मुख्यमंत्री को नियुक्त भी कर सके, उससे पहले ही उन्हें इस्तीफा दे देना चाहिए और किसी और को दिल्ली का मुख्यमंत्री बना देना चाहिए। और इस समय उनकी पत्नी सुनीता kejriwal सबसे बेहतरीन उम्मीदवार उनके लिए हो सकती हैं। वो अपनी पत्नी सुनीता kejriwal को भी चुन सकते हैं, जो kejriwal की जगह एक रिटायर्ड आईआरएस की जगह मुख्यमंत्री बन सकती हैं। और सुनीता kejriwal एक रिटायर्ड आईआरएस अफसर हैं और उन्हें भी 20 वर्षों का प्रशासनिक अनुभव है। आज बहुत सारे लोग इस बात को भी नहीं समझ पा रहे हैं कि आखिर जो अरविंद केजरीवाल नैतिकता की बड़ी-बड़ी बातें करते थे, वही आज भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार होने के बाद भी मुख्यमंत्री पद से चिपके हुए हैं और वो इस्तीफा देने का नाम नहीं ले रहे, जबकि इस देश में आज तक कोई भी मुख्यमंत्री रहते हुए कोई भी नेता अगर अरेस्ट हुआ है तो उसने इस्तीफा दिया है। अब आप थोड़े दिन पहले ही हेमंत सोरेन को आप देख लीजिए, हेमंत सोरेन को भी ठीक इसी तरह ईडी ने अरेस्ट किया, लेकिन उन्होंने भी उससे पहले इस्तीफा दे दिया था। लेकिन kejriwal कुर्सी से चिपके हुए हैं, उसका एक कारण यह हो सकता है कि अगर arvind kejriwal ने इस्तीफा दे दिया तो इसके बाद उन्हें दिल्ली का वो मुख्यमंत्री आवास भी खाली करना पड़ेगा जिस पर लगभग 50 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च हुए थे और यह सरकारी बंगला एक शानदार महल में तब्दील हो गया था जिसमें आज kejriwal रहते हैं। और आज अगर kejriwal ने मुख्यमंत्री का पद छोड़ दिया तो उन्हें और उनके परिवार को यह महल जैसा घर भी खाली करना पड़ेगा। और इसीलिए आज हम कह रहे हैं कि उनके लिए अच्छा होगा कि वो अपनी पत्नी को नियुक्त कर दें अगला मुख्यमंत्री, ताकि ये घर उनका बचा रहे, क्योंकि पत्नी अगर रहेंगी तो मकान भी उनका बचा रहेगा। इसके अलावा arvind kejriwal के इस्तीफा नहीं देने के पीछे तीन और बड़े कारण हो सकते हैं और ये राजनीतिक कारण है। उनकी रणनीति सुनिए क्या हो सकती है।
पहली वजह यह कि अगर अरविंद केजरीवाल ने इस्तीफा दिया तो इससे बीजेपी को फायदा हो जाएगा और बीजेपी यह बताने की कोशिश करेगी कि अरविंद केजरीवाल ने भ्रष्टाचार किया है और इसीलिए उन्होंने मुख्यमंत्री का पद छोड़ दिया या उन्हें छोड़ना पड़ा। यह सबूत है कि उन्होंने मान लिया है कि वो भ्रष्टाचार में लिप्त है। दूसरा, दिल्ली सरकार का कार्यकाल अब सिर्फ 11 महीने का बचा है। ध्यान दीजिएगा आप इस बात पर, कार्यकाल इस सरकार का सिर्फ 11 महीने का बचा है और उसमें भी अगर लोकसभा और विधानसभा के दौरान लागू होने वाली आचार संहिता का समय हटा दिया जाए तो मुश्किल से दिल्ली में kejriwal की सरकार के पास 6 महीने के आसपास बचते हैं काम करने के लिए, सिर्फ 6 महीने। और kejriwal इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि अगर उनकी जगह किसी और को मुख्यमंत्री बनाया गया तो फरवरी 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव नए मुख्यमंत्री के चेहरे पर होंगे और kejriwal ऐसा बिल्कुल नहीं चाहेंगे। तीसरा, kejriwal यह भी जानते हैं कि अगर उपराज्यपाल ने उनकी सरकार को बर्खास्त किया तो आने वाले चुनाव में उन्हें लोगों की सहानुभूति मिलेगी और वो लोगों से यह कह पाएंगे कि उपराज्यपाल ने बीजेपी के कहने पर लोगों की चुनी हुई सरकार को हटा दिया। वो बताएंगे कि कैसे हमारे पास 70 में से 62 विधायक थे, इतनी जबरदस्त बहुमत के बावजूद हम जब चुनकर आए तो कैसे हमारी सरकार को पहले kejriwal को अरेस्ट किया और फिर सरकार को बर्खास्त कर दिया। यानी एक नहीं बल्कि दो-दो कारण मिल जाएंगे सहानुभूति के। तो अगर इस हिसाब से देखें तो kejriwal बिल्कुल इस्तीफा नहीं देंगे और वो इंतजार करेंगे कि दिल्ली के उपराज्यपाल उनकी सरकार को बर्खास्त करें। शायद वो खुद भी यही चाहते होंगे कि उनकी सरकार बर्खास्त हो जाए ताकि लोगों की सहानुभूति उनके सामने, उनके साथ आ जाए। लेकिन वो ये भी जानते हैं कि जब मनीष सिसोदिया गिरफ्तार हुए थे तो उस दिन बहुत हल्ला मचा था, कुछ दिन तक हेडलाइन चलती रही थी, लेकिन आज लोग मनीष सिसोदिया को भी भूल चुके हैं और ऐसा ही kejriwal के साथ भी हो सकता है। आज हर जगह उनके बारे में बात हो रही है, लेकिन हर रोज ऐसा नहीं होगा। धीरे धीरे जब कुछ हफ्ते बीत जाएंगे, कुछ समय बीत जाएगा, लोग भूल जाएंगे, लोग आगे बढ़ जाएंगे, यहां तक कि उनकी पार्टी के अपने नेता भी आगे बढ़ सकते हैं। एक और जो धक्का लगा है kejriwal को वो ये कि उन्होंने ये सोचा था कि जब उनकी गिरफ्तारी होगी तो दिल्ली की जनता सड़कों पर आ जाएगी, दिल्ली की जनता विरोध प्रदर्शन करेगी और दिल्ली में हाहाकार मच जाएगी, ऐसा उन्होंने उम्मीद की थी। लेकिन दिल्ली की जनता अपने घरों से बाहर नहीं निकली और kejriwal इस चीज को लेकर भी, इस बात को लेकर बड़े निराश होंगे कि वो दिल्ली की जनता जिसे मुफ्त पानी दिया, मुफ्त बिजली दी, इतनी तरह की योजनाएं दी, वेलफेयर स्कीम्स दिए, बहुत सारी चीजें की, जिनके लिए आज वही दिल्ली की जनता अपने घरों से बाहर तक नहीं निकली जब kejriwal arrest हुए।
हालाँकि आज इस राजनीतिक द्वंद्व में नैतिकता की बात करना भी बहुत जरूरी है। नैतिकता भी एक चीज होती है जिसे kejriwal शायद भूल चुके हैं। क्या आप जानते हैं कि वर्ष 1996 में जब मदन लाल खुराना दिल्ली के मुख्यमंत्री थे, ऐसे ही जैसे आज kejriwal हैं, 1996 में मदन लाल खुराना दिल्ली के मुख्यमंत्री थे और उस जमाने में उन पर जैन हवाला कांड में भ्रष्टाचार करने के आरोप लगे थे। एक डायरी निकली जिसमें कुछ नेताओं के नाम लिखे हुए थे बस, और नाम के सामने एक फिगर लिखा हुआ था और उसमें मदन लाल खुराना का नाम भी लिखा हुआ था कि इन्होंने इतना पैसा लिया है, बस कोई सबूत नहीं था। और तब मदन लाल खुराना ने बिना देरी किए उसी समय दिल्ली के मुख्यमंत्री के पद से अपना इस्तीफा दे दिया था और कहा था कि वो इस मामले की सच्चाई सामने आने तक किसी भी पद पर नहीं रहेंगे। और ऐसा ही तब लाल कृष्ण आडवाणी ने किया, शरद यादव ने किया, यशवंत सिन्हा ने किया और इन सब ने अपनी अपनी लोकसभा और विधानसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। और जब बाद में अदालत ने इन सभी नेताओं को निर्दोष मानते हुए इस मामले में बरी किया था, उसके बाद ही ये सक्रिय राजनीति में लौटे। लेकिन आज kejriwal शराब घोटाले की वजह से छह दिन से ED की रिमांड में है, छह दिन की रिमांड में, और उन्होंने अब तक इस्तीफा नहीं दिया है। इससे यहां उनकी नैतिकता पर प्रश्न जरूर उठता है। आज भी दिल्ली में बीजेपी ने arvind kejriwal से इस्तीफे की मांग की है और उनके खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया है।
इस दिल्ली की जनता का ये यही मांग है कि arvind kejriwal इस्तीफा दो। उन्होंने न सिर्फ दिल्ली को लूटा है, बल्कि दिल्ली को पानी के बिना, साफ पानी के बिना, सीवर के बिना, दवाइयों के बिना, एक जो मिनिमम गरीबों की जो जरूरत होती है उसके बिना दिल्ली को रसातल में पहुंचा दिया। लोग खून के आंसू रो रहे हैं। ऐसे arvind kejriwal इस्तीफा दो। आज दिल्ली की जनता सड़कों पे है।
पिछले महीने आम आदमी पार्टी के नेताओं ने यह बात कही थी कि जिस दिन kejriwal की गिरफ्तारी होगी उस दिन देश की सड़कों पर सुनामी आ जाएगी, हर ईमानदार व्यक्ति सड़कों पर उतर आएगा। लेकिन दिल्ली में तो ऐसा कुछ दिखाई नहीं दिया और दिल्ली की सड़कों पर सुनामी नहीं आई, बल्कि दिल्ली की सड़कें सूनी पड़ी हैं। आरोप है कि इसी बात से परेशान होकर अब कुछ लोग ये अफवाह फैला रहे हैं कि दिल्ली में arvind kejriwal के के गिरफ्तार होने से लोगों को जो मुफ्त बिजली और पानी अभी मिल रहा है और जो दूसरी योजनाओं में उन्हें सब्सिडी मिल रही है वो सब कुछ बंद हो जाएगा और ये अफवाह फैलाकर लोगों को उकसाने की कोशिश हो रही है ताकि वो सड़कों पर आ जाए। यानी दिल्ली में एक ये भ्रम पैदा करने की कोशिश हो रही है कि kejriwal अगर अरेस्ट हो गए और अगर वो जेल चले गए तो उन्होंने जो भी योजनाएं दिल्ली के लोगों के लिए शुरू की थी, मुफ्त वाली योजनाएं, ये सब बंद हो जाएंगी। और kejriwal साहब जिस तरह की के आदेश पारित कर रहे हैं, जिस तरह के आदेश ईडी में रिमांड में रहते हुए वो भेज रहे हैं, उससे भी वो यही एक माहौल पैदा करने की कोशिश कर, कर रहे हैं कि उन्हें ऐसा डर है कि ये, ये योजनाएँ कहीं खत्म ना हो जाएँ और इसीलिए वो अपने मंत्रियों को कह रहे हैं कि नहीं, आप इन योजनाओं को ठीक से लागू कीजिए। उन्हें बड़ी चिंता है दिल्ली के लोगों की। जब ये सारी अफवाहें फैलने लगी तो दिल्ली के योजना विभाग ने ऐसी खबरों का खंडन किया है और आज उन्होंने एक नोट जारी किया है और वो नोट बड़ा महत्वपूर्ण है। इसमें कहा है कि ये तमाम जो वेलफेयर स्कीम्स हैं दिल्ली के लोगों के लिए, ये किसी एक व्यक्ति से संबंधित नहीं है, ये किसी एक व्यक्ति की पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है और इन वेलफेयर स्कीम्स के लिए जो फंड आता है वो दिल्ली के बजट से आता है, सरकार से आता है और इसलिए kejriwal की गिरफ्तारी से दिल्ली में लोगों को मिलने वाली कोई भी सब्सिडी बंद नहीं होगी, ना ही कोई कल्याणकारी योजना जो उन्होंने शुरू की थी वो बंद होगी और ना ही कोई पेंशन बंद होगी। तो government of NCT of Delhi planning department ने ये जो है नोट जारी किया है। Social welfare funds are neither the personal property of any individual और political entity nor funded by an individual और एंटिटीज पर्सनल मनी। तो यहाँ kejriwal ये बताने की कोशिश कर रहे हैं जैसे कि ये जो सारी योजनाएँ चल रही हैं ये वो खुद चला रहे हैं और अपनी जेब से पैसा भर रहे हैं। इसलिए आज स्पष्ट किया गया है सरकार द्वारा कि ये किसी की पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है, ये इन योजनाओं को के लिए जो फंड है ये कोई अपनी जेब से नहीं दे रहा है, ना किसी राजनीतिक पार्टी की ये पर्सनल प्रॉपर्टी है, ना ही किसी इंडिविजुअल की कोई का पर्सनल पैसा इसमें लगा हुआ है। ये सरकारी पैसे से ये योजनाएँ चल रही हैं और उन्होंने कहा है कि जितनी भी वेलफेयर स्कीम्स चल रही हैं, सब्सिडी दी जा रही है, पेंशन दी जा रही है, वो सब कुछ ऐसे ही चलता रहेगा, वो बंद नहीं होगा, चाहे kejriwal जी जेल में रहें, बाहर रहें या कहीं भी रहें। आज भी दिल्ली में kejriwal की गिरफ्तारी के खिलाफ आम आदमी ने तो कोई प्रदर्शन नहीं किया, लेकिन आम आदमी पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने प्रधानमंत्री के आवास का घेराव करने के लिए विरोध प्रदर्शन जरूर किया और यह भी ऐलान किया कि पार्टी कल यानी 27 मार्च को दिल्ली की अलग-अलग अदालतों में जो आम आदमी पार्टी का लीगल सेल है वो अद-, अदालतों में विरोध प्रदर्शन करेगा।
दिल्ली के लोग पूछना चाहते हैं प्रधानमंत्री से, दिल्ली के लोग पूछना चाहते हैं गृह मंत्री से, दिल्ली के लोग पूछना चाहते हैं भाजपा के नेताओं से कि आखिर arvind kejriwal को जेल, शरद रेड्डी को बेल, ये कौन सा है खेल? लेकिन भाजपा इसका जवाब नहीं देना चाहती है। पुलिस के पीछे पहले दिन से भाजपा छुप रही है, भाजपा के नेता छुप रहे हैं, प्रधानमंत्री छुप रहे हैं। हमें लगता है कि आज दिल्ली के लोग arvind kejriwal की इस गिरफ्तारी के खिलाफ, इस तानाशाही के खिलाफ लड़ रहे हैं। पुलिस चाहे जितना मर्जी छावनी बना ले दिल्ली को, ये लड़ाई जारी रहेगी।